So hey guys welcome back to my new video. आज के इस वीडियो में हम 100 से ज़्यादा daily use sentence देखने वाले हैं, तो लास्ट तक बने रहेगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है और आपको बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा। english आप आसानी से बोल सकते हो। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट जो सेंटेंस है, हिलो मत को english में क्या कहते हैं? हिलो मत को english में कहते हैं डोंट मूव। अगला है चुपचाप खड़े रहो को english में स्टैंड स्टिल कहते हैं। क्या हुआ को english में व्हाट हैपेंड कहते हैं। और कुछ को english में एनीथिंग एल्स कहते हैं। दोबारा कोशिश करो को english में ट्राई अगेन कहते हैं। समय बर्बाद न करो को english में डोंट वेस्ट टाइम। बाल कंघी कर लो को english में comb your hair, comb your hair कहते हैं। समय किसी के लिए नहीं रुकता को english में time waits for none, time waits for none. मैं विशुद्ध शाकाहारी हूँ को english में I am a strict vegetarian, I am a strict vegetarian. तुम्हें इसकी सज़ा भुगतनी पड़ेगी को english में you will have to suffer for this, you will have to suffer for this. उसके साथ रहना को english में कीप इन टच कहते हैं। उसे विदा करो को english में see him off, see him off. मस्त रहो को english में be cool minded, be cool minded कहते हैं। ध्यान से सुनो को english में लिसन केयरफुली, ध्यान से english सॉरी ध्यान से सुनो को english में लिसन केयरफुली कहते हैं। फिर मिलेंगे को english में कहते हैं सी यू अगेन। मुझसे बात करो को english में टॉक टू मी। मुझे जाने दो को english में कहते हैं let me go, let me go. ज़्यादा कुछ नहीं को english में कहते हैं नथिंग मच, नथिंग मच। आपका इरादा क्या है को english में कहते हैं what is your intention, what is your intention. जैसा आपको ठीक लगे को english में कहते हैं as you wish, as you wish.
खाना तैयार है को english में कहते हैं meal is ready. Meal is ready. जरा यहाँ आना। Please come here. Please come here. मुझे हैरत है। I am surprised. I am surprised. क्या खेल रहे हो? What are you playing? What are you playing? तुमने क्या खो दिया? What did you lose? What did you lose? हमारा क्या है? What is ours? What is ours? तुमने खाना खाया? Did you have lunch? तुमने क्या कहा? What did you say? तुम बात नहीं मानते। You don't listen to me. हिलो मत। Don't move. चुपचाप खड़े रहो। Stand still. बिल्कुल अभी। Right away. क्या तुम्हें भूख लगी है? Are you hungry? Are you hungry? भूख को english में कहते हैं हंग्री। अब तुम कोशिश करो। Now you try. मैं तो भूल ही गया। I clean forget. क्या तुम्हें याद है? Do you remember? इसके लिए जगह बनाओ। Make room for it. बाल कंघी कर लो। Comb your hair. अपने पैर मत घसीटो। Don't drag your feet. तमीज़ से बात करो को english में कहते हैं behave yourself. अपने कपड़े बदल लो को english में कहते हैं change your clothes. अपनी चप्पल पहन लो को english में कहते हैं put on your slippers. खाना चबाकर खाओ को english में कहते हैं च्यू your foods. नाखून मत काटो को english में कहते हैं don't bite your nails. आपको चप्पल कहाँ, आपके चप्पल कहाँ है को english में कहते हैं where are you slippers. Where are your slippers. मेरे लिए पानी लेकर आओ को english में कहते हैं please bring me glass of water. Please bring me glass of water. Water. क्या तुम एक जगह नहीं बैठ सकते को english में can't you sit still. Can't you sit still. ये कहाँ से उठाया? Where did you pick in it from? Where do you did where did you pick it from?
बिल्कुल अभी को english में कहते हैं राइट अवे। अपने जूते पहनो को english में कहते हैं पुट ऑन योर शूज़। तमीज़ से बात करो को english में कहते हैं बिहेव योर सेल्फ। अपने कपड़े बदल लो को english में कहते हैं चेंज योर क्लॉथ्स। चेहरा मत बनाओ को english में कहते हैं डोंट मेक फेस। वह बहुत सिगरेट पीता है को english में कहते हैं he smoke too much. He smokes too much. अपने पैर मत घसीटो को english में कहते हैं डोंट ड्रैग योर फीट। नहाने का समय हो गया को english में कहते हैं it is a time to take bath. It is a it is time to take a bath. आपकी चप्पल कहाँ है को english में कहते हैं वेयर आर योर स्लीपर्स. आप क्या लेना चाहेंगे, चाय या कॉफ़ी को english में कहते हैं would you like to have tea or coffee. Would you like to have tea or coffee. तुरंत आओ को english में कहते हैं go at once. Go at once. कभी कभार को english में कहते हैं वंस इन अ वाइल। ज़्यादा से ज़्यादा को english में कहते हैं एट मोस्ट। मेरे साथ आओ को english में कहते हैं कम विथ मी। ज़रूरत से ज़्यादा को english में कहते हैं मोर देन इनफ। कुछ समय के लिए को english में कहते हैं फॉर अ वाइल। थोड़े समय में को english में कहते हैं इन अ लिटिल वाइल। बहुत अधिक को कहते हैं english में मच मोर। कृपया ध्यान दे को english में कहते हैं I have your attention please. I have your attention please. हम काफ़ी समय पश्चात मिल रहे हैं को english में कहते हैं we are meeting after a long period. We are meeting after a long period. शाबाश को english में कहते हैं वेल डन। हंसो मत को english में कहते हैं डोंट लाफ। बहुत कम को english में कहते हैं मच लेस। लाभदायक को english लाभदायक नहीं को english में कहते हैं नॉट वर्थ वाइल। वह इस तरफ है को english में कहते हैं इट्स हियर. बकवास न करो को english में कहते हैं don't talk rubbish. Don't talk rubbish. मुझे तुम पर शर्म आती है को english में कहते हैं I am ashamed of you. हमारे पास बहुत कम समय है को english में कहते हैं we have very little time. इसके लिए ईश्वर तुम्हें सजा देगा को english में कहते हैं God will punish you for this. God will punish you for this. मुझे कोई आपत्ति नहीं को english में कहते हैं I have no objection. I have no objection.
मैं साफ साफ बोल दूंगा को english में कहते हैं I am outspoken. आप में बहुत अहंकार है को english में कहते हैं you are ego egoistic you are egoistic मतलब गुस्सा, ज़्यादा गुस्सा है मतलब। तुम पहले जैसे नहीं रहे को english में कहते हैं you are longer as before. दफ़ा हो जाओ को english में कहते हैं buzz off now buzz off now. पहन कर देखो को english में कहते हैं try it on try it on. साफ साफ दिख रहा है को english में कहते हैं it's very clear it's very clear. समझ के चुनो को english में कहते हैं चूज वाइजली। थोड़ी देर के लिए रोक दो टेक अ ब्रेक। तुम बदल गए हो you have changed. अभी फ़ोन रखो को english में कहते हैं hang up now hang up now. आसपास देखो को english में कहते हैं लुक अराउंड। यह सरासर गलत है को english में कहते हैं it's absolutely wrong it's absolutely wrong. वह सोचता ही रहा he kept on thinking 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 he kept on thinking. यह सुनी सुनाई बात है को english में कहते हैं it's only a hearsay it's only a hearsay. तमाशा मत करो को english में कहते हैं don't create a scene don't create a scene. लोग देख रहे हैं को english में कहते हैं people are watching people are watching. मैं मजबूत हूँ I am I am strong. कामचोर मत बनो don't be shrinker shirker don't be shirker don't be a shirker. इशारा मत करो don't gesture don't gesture. तुम्हारी औकात क्या है व्हाट्स योर वर्थ. तुम्हारी औकात क्या है को english में कहते हैं व्हाट्स योर वर्थ. तो आज का यह वीडियो बस इतना ही रखते हैं। पूरे के पूरे 100 सेंटेंस हो चुके हैं। अगर यह वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना और अपने परिवार या दोस्तों में शेयर कर देना, क्योंकि ये वर्ड daily use होते हैं और आप भी बोलो daily. चलो स्टार्ट, ओके बाय।